नमस्कार, आप देख रहे हैं TEN NEWS NETWORK। मैं हूं आपके साथ हिमांशु शर्मा। एक हर्ष और उल्लास का विषय है कि आज BIMTECH ने अपने 36 वर्ष पूरे किए हैं और आज 36वां स्थापना दिवस मनाया जा रहा है। सर, आपको TEN NEWS की तरफ से ढेरों शुभकामनाएं।
Thank you, thank you, ten News
आप जानते हैं किस तरीके से प्रबंधन और business स्कूल के जरिए तो का नाम है BIMTECH इंस्टीट्यूट जाना ही जाता है, और उसके कला और संस्कृति को जो सहेजते हुए यहाँ पर गांधी के प्रभावों का वर्णन देखने को मिलता है, उसके अपने आप में BIMTECH को जाना जाता है, मैं ये समझता हूँ Greater Noida के अंतर्गत। और इसके अलावा सर, मेरा पहला प्रश्न आपसे ये रहेगा कि जैसा कि हम जानते हैं कि जो आपने पैट्रियार्कल सिस्टम की बात की कि जो BIMTECH की स्थापना के समय हमारे जो सम्मानित जो भी संस्थापक जुड़े हुए थे वो कहीं ना कहीं गांधी के प्रभावों से और उनके आदर्शों पर चलते थे।
संस्थापक।
तो आज BIMTECH के द्वारा ऐसे कौन से प्रयास किए जा रहे हैं ताकि छात्रों के अंतर्गत गांधी के आदर्श जो हैं उनके मानक स्थापित?
हम लोग पिछले पंद्रह वर्षों से रिस्पॉन्सिबल business के नाम से एक, एक कोर्स पढ़ाते हैं सभी विद्यार्थियों को। और आज जो संचालन कर रही थी मंच का रितिका कुलश्रेष्ठ जी, वो उन फैकल्टी में से एक हैं जो रिस्पॉन्सिबल business को पढ़ाते हैं।
जी।
इसके अलावा हम ग्लोबल वार्मिंग के इश्यूज पर भी एक कोर्स पिछले साल हम लोगों ने शुरू किया। उस कोर्स का नाम है सस्टेनेबिलिटी एंड क्लाइमेट रिस्क, और ये कोर्स फ्रांस की एक मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा तैयार किया गया है। यूरोप के तमाम बड़े प्रबंध संस्थानों में ये पढ़ाया जाता है। जब उन्होंने BIMTECH को ये कोर्स ऑफर किया तो हमने उस कोर्स को पिछले वर्ष उसको चालू किया है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग और सस्टेनेबिलिटी से जुड़े हुए मुद्दों पर हमारे विद्यार्थियों की एक समझ विकसित हो और जब वो कंपनियों में काम करें तो वो इस बात का ध्यान रखें कि उनके निर्णय और उनके डिसीजन से सस्टेनेबिलिटी पर बुरा प्रभाव नहीं पड़े, ग्लोबल वार्मिंग नहीं बढ़े और सामाजिक एक जिम्मेदारी प्रबंधकों की होती है, उस जिम्मेदारी का भी निर्वाह किया जाए। तो ये कोर्स करिकुलम में हम करते हैं। हमारे दो एनजीओ हैं, BIMTECH फाउंडेशन और रंगनाथन सोसाइटी। उन एनजीओ के माध्यम से भी हम इन वैल्यूज़ को अपने विद्यार्थियों और अपने शिक्षकों में इनकलकेट करते रहते हैं। और हम लोग परी चौक के पास, मेट्रो स्टेशन के पास एक गरीब विद्यार्थियों के लिए एक स्कूल पिछले छः साल से चला रहे हैं, जिसका नाम BIMTECH विद्या केंद्र है। ये फॉर्मल स्कूल नहीं है, ये इनफॉर्मल स्कूल है जो हमने बनाया, कंटेनर्स में बनाया है, जहाँ पर के चार विषयों में पढ़ाई की जाती है। विद्यार्थियों को जो मलिन बस्तियों में रहते हैं, गरीब बस्तियों में रहते हैं, और वो सब्जेक्ट हैं मैथमेटिक्स, इंग्लिश, कंप्यूटर साइंस और, और इंग्लिश। इन चार विषयों में जिनमें कि गरीबों के बच्चे कमज़ोर होते हैं, उनको हम एक्स्ट्रा ट्यूशन देते हैं और उनको गाइड करते हैं। इनको सभी पुस्तकें, सभी ड्रेस और गर्मी और जाड़े दोनों की ड्रेस इनको BIMTECH विद्या केंद्र में दी जाती हैं। गरीब महिलाओं को जिनके बच्चे यहाँ पढ़ते हैं उनको हम सिलाई कढ़ाई का काम भी सिखा रहे हैं, जिसमें ऊषा सिलाई मशीन कंपनी का भी सहयोग मिल रहा है। तो इस तरीके से हम जो कहते हैं, हमारे फाउंडर्स ने जो गांधी जी के सिद्धांतों को अपनाया और समाज के लिए बड़े-बड़े काम किए। आप पूरे देश में कहीं भी जाइए तो आपको बिरला मंदिर और बिरला स्कूल मिलेंगे।
जी।
और मैं समझता हूँ दिल्ली का जो सबसे पुराने मंदिरों में से एक बिरला मंदिर है, वो भी हमारे संस्थापकों ने ही उसकी, उसकी स्थापना की थी और गांधी जी ने उसका उद्घाटन 1920 के आसपास किया था।
जी। जी आ, सर, जैसा कि आपने देखा कि BIMTECH समाज के प्रति उनके उत्तरदायित्वों का बखूबी निर्वाह कर रहा है और संस्थापकों के द्वारा जो रीत चलाई आ रही थी वो रीत आज भी कायम है। सर, मेरा एक अगला सवाल ये होगा कि जिस तरीके से यहाँ हर छत के नीचे मैंने देखा, हम मुख्यतः ये देख रहे थे कि जिस तरीके से एक इमारत को बनाने में हर ईंट की अपनी एक पहचान होती है, यहाँ पर सभी का सम्मान और उस समय से जिस समय से स्थापना इस क्षेत्र की हुई उनका सभी का याद किया जा रहा है, इसको आप कैसे देखते हैं?
आज देखिए, एक व्यक्तिवादी तरीके से हम लोग काम नहीं करते हैं, एक सामूहिकता की संस्कृति यहाँ डेवलप की जाती है कि आ, हर व्यक्ति का सहयोग चाहिए। जो हमारे माली हैं, हमारे राजमिस्त्री हैं, हमारे इलेक्ट्रीशियन हैं, हमारे मैस के कुक्स हैं, 60 से अधिक लोग खाना बनाते हैं, 1200 लोगों को 3 बार खाना बना के देना पड़ता है और सुबह 5 बजे से लेकर रात के 11-12 बजे तक हमारी किचन चलती रहती है। तो ये हमारे संस्थान में 75 प्राध्यापक और 150 से अधिक कर्मचारी हैं और इसके अलावा भी सहायक कर्मचारी हैं जो कि कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू हम लोग उनकी सेवाएं लेते हैं। सबको हम सरकारी मिनिमम वेज एक्ट का पालन करते हुए वेजेस देते हैं। उनके खाने का, रहने का इंतजाम भी किया जाता है। जो लोग यहाँ 24 आवर्स जिनकी प्रेजेंस जरूरी होती है, जैसे कि कुक्स हैं हमारे या नर्सेज हैं, डॉक्टर हैं, वो कैंपस में ही रहते हैं।
सर, इसके अलावा जैसा कि हम जानते हैं कि आज हर नोट पे महात्मा गांधी की तस्वीर हम देख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ अगर मैं गौतम बुद्ध नगर की बात करूं तो महात्मा गांधी की मूर्तियों की यदि बात की जाए तो मुझे BIMTECH संस्थान में वो मूर्ति देखने को मिली और बहुत ही कम चांसेस हैं कि गौतम बुद्ध नगर में महात्मा गांधी जी की मूर्ति रहे, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए क्या है, देखिए राजनीतिज्ञों की मूर्तियां बहुत लगी हुई हैं यहाँ पर और उस पर सैकड़ों करोड़ रुपया खर्च हुआ। बड़े-बड़े मूर्तिकार हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, जिन्होंने सैकड़ों करोड़ सरकारों से कमाए और उनकी राजनेताओं की मूर्तियां लगाने के लिए। लेकिन गांधी जी की मूर्ति गौतम बुद्ध नगर में अगर कहीं है तो वो सिर्फ BIMTECH में है। और उसके लिए हमने जब यहाँ के स्थानीय मूर्तिकारों से संपर्क किया तो बहुत ऊंची कीमत लगा रहे थे, तो हमने कहा गांधी जी की मूर्ति के लिए हम पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी ढूंढ लेंगे। और फिर उड़ीसा के एक बड़े प्रसिद्ध मूर्तिकार ने हमको जो मूर्ति दी वो भव्य मूर्ति यहाँ पर विराजमान है और उसमें हमको ज़्यादा पैसा भी उन्होंने नहीं मांगा और इस तरीके से हम गांधी जी की मूर्ति पाँच साल पहले श्री अरुण मेहरा जी, जो देश के बहुत बड़े विचारक और अर्थशास्त्री हैं, नीति आयोग के सदस्य रहे हैं, उन्होंने उस मूर्ति का उद्घाटन किया था।
जैसा कि आपने देखा कि सामाजिक उत्तरदायित्व को निभाते हुए, स्वतंत्रता सेनानियों को ध्यान में रखते हुए, बापू के कदमों पर चलते हुए BIMTECH इंस्टीट्यूट ना सिर्फ प्रबंधन में, ना सिर्फ शिक्षा में आगे बढ़ रहा है, बल्कि समाज के प्रति उनके उत्तरदायित्वों को निभाते हुए कला एवं संस्कृति में भी अपना एक अनूठा योगदान दे रहा है। छत्तीसवें स्थापना दिवस की तस्वीरें आपने देखी कि किस तरीके से एक छत के नीचे यहाँ पर हर इस इमारत को मैं कहूँ कि शिक्षण संस्थान को बनाने में हर एक व्यक्ति की भूमिका को सहेजते हुए यहाँ मंच पर दिखाया गया और कार्यक्रम के अंतर्गत अंशु गुप्ता जी भी जुड़े रहे, जो कि गूंज फाउंडेशन के फाउंडर माने जाते हैं, जो अपने आप में एक विशाल हस्ती हैं। और आ, मैं कहूंगा सर आपको दोबारा से TEN NEWS की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरह से BIMTECH जो है हिमालयन हाइट्स को छूता रहे, यही हमारी शुभकामनाएं। आप देख रहे थे TEN NEWS नेटवर्क, मेरे साथ थे डॉक्टर चतुर्वेदी, BIMTECH के डायरेक्टर। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे TEN NEWS नेटवर्क।